नमस्कार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं करक राशी के बारे में तो दोसों गर आपकी भी राशी करके हैं तो दोसों आज के इस वीडियो को बिलकुल भी मिशना करें और शुरूश लेकर अंत तक करें और कमेंट बोक्ष में सच्चे मन से जय शंडेव लिग दें भगवान शंडेव की अश्यम किरप आप शबी को प्रैप्त होगी जया दोसों दोसों आप शबी को बता दें कि आपके ही घर में चुपा है शब से बड़ा गद्दार जया दोसों और ये धीरे ही धीरे आप ये आपको कंगाल कर रहा है और दोसों इनका बनक आपको अभीतर नहीं लग पाएया है तो दोसुम्या अचकी विडियो को आप बिल्कुल ही भी मिश्णा करें और दोसों शुरूर श्यू लेकर अंज तक जरूर देखिएगा ऊज होश क्यकि तो आज की विडियो को आप अकैले में देखें। जेया दोसों कि आजी की विडियो में आपको ज्यूंकि वहाँ जानकारी मिलेगी। जिनें शूनकर आपके होस्तों और दोसों यह आपकी ज्यूंकि कड़वी सच्चाई हए कि इनnego बड़नट आप मने की शबलता के बीच रोड़े बनते रहते हैं और दोस्तों एक चीजा आप नोटिश करेंगी similar कि जब आप शबहर होते हैं जब भी आपकी मण में प्रशनता होती है जब भी आप को कुछ चीज आपके मैर शिम जिग मिलती है तो दोस्तों यही दुश्मन आपके खिलाब कुछ न कुछ नया शणेंतर जरू बनाते हैं जिसे कि आपकी वह खुशी आपसे चिंजाए लेकिन दोस्तों यह बात तो हुई बाहरी दुश्मनों की लेकिन दोस्तों उसका क्या करें जो कि आपके घर के अंदर ही बेटा हुआ है दोस्तों ये लोग जो आपके करीबी होते हुए भी आपका अच्छा नहीं चाहते या लोग आपके शब्से बड़े दुश्मन होते हैं दोसों हम आप शुगो या बात बताना चाहेंगे कि अगर आपको आपकी जरुत की मुताबित कुछ नहीं भी मिला तो भी आपने काम चला लिया है जिसे तेसे करके अपने जुनकाल में अपने जुनियापन करते हैं आप हमेशा दुसरों को खुशी देने के लिए अपने शबी एक्छाओं को अपने शबी अर्मानों का गला दबा कर आप उन्हें खुशियां देते हैं जिया दोस्तों आपने शई सुना आज हम उन्हों लोगों की बात कर रहे हैं जिनकी आज तक कभी भी कदर नहीं हुई और दोस्तों इसका रीजन यह भी है कि आपने जिनके लिए सब कुछ निचाओर कर दिया अपने पास कुछ नहीं रखा जिनके लिए और दोस्तों हमेशा उसके बारे में ही सोचते रहें लेकिं दोस्तों उन लोगों ने आपकी फिलिंग आपकी एमोशन या फिर कए आपक लोग पलट कर सबसे अच्छाइं रहते हैं सब के शाद अच्छाही करते हैं जी अदोस्तों आपके मन में कभी बैद दूसरों के परतितम द्वेश की भावना हिंता की भावना या पर यूख है तो किसिए परतितम बुरा व्या वहार आपके अंदर नहीं आया जिया दोसों, यहाँ पर हम आपको एक बात बताना चाहेंगे, कि हर इंशान की शेहन करने की कोई शक्ती होती है, कोई शीमा होती है, पर फिर भी आपकी राशी वाले लोगों की सबसे अच्छी और दिल चल्स बात लिया है, कि आपका अगर शब कुछ लुट भी जाए, तब की और आपको कोई आप काम करने की ठाले, तो दोस्तों, आप उन्हें पूरा करके ही छोड़ते हैं, क्योकि आपके राशी वाले जो लोग होते हैं थोड़ा जिदी पर होते हैं जिद से आप हर कारियों में शफलता की प्राप्ति कर लेते हैं और दोसों वह काम पूरा करके ही छोड़ते हैं इस राशी की लोग अगर किशी से प्यार भी करते हैं तो दोसों आप लोग इस तरह उनके प आपको भावनों को रुप्षे उनसे जुट जाते हैं कि छोटी चोटी बात पर भी आपको दर्द होने लगता है आपको लगता है कि वह व्यक्ति केश्य होंगी उनके प्रति आपका जो ख्याल है जो आदर शमान है वह बढ़ जाता है लेकिंदों होता क्या है कि जो अगला ब्यगति है वोग आपकी भावनों को शमय नहीं आप बहुत जयादा उनसे कहते हैं दिल की बाते शाले उनके शामने रख देते लेकिन दोस्वें फिर भी जो अगला व्यक्ति होता है आपकी भावनों का कदर मंधर नहीं करता आपकी फिलिंग को स्पर आपने P जिया दोसों और एशे शेहन से लिंसान आपकी राशे के सभी लोग होते हैं जिया दोसों समयधार होने के शाथ साथ दायावान भी होते हैं कभी किश्य के उपर आँच भी नहीं आने देते दोसों जूनकाल में अगर आपके शामने कोई इंसान गिर रहा है मर रहा है तो दोस्तों एश्य में आप उन्हें गिरते मरते नहीं दे पाते दोस्तों यूँ कहें तो आप मदद करने के लिए आपके पास जितना भी कुछ होता है दोस्तों आप आगे बढ़ते हैं और उनकी मदद करते हैं दोस्तों आपके राशी वालों के शाथ इसा देख लेकिं दूस्तों अक्षर आपको गड़े में गिरातीस आपको जो मिश्रा में बुरा बना देती दोस्तों आपको भी अपने जुनकाल में कुछ बातों का विशेज ध्यान रखना है कि ज्यादा भूलेपन बनने का परियाश ने करना है दोस्वों कोई दूसरा इंशान जिसको आपने अपना शमझ कर उसके लिए सब कुछ किया और वह इंशान आपकी रिस्पेक्ट ना करे आपकी फिलिंग को हर्ट करे आपको कुछ भी ना शमझे यह भी बहुत से लोग हैं जो आप शे अपना फाइदा निकालते हैं वह दोस् ठहए यह जव खटना आपके आशाथ नहीं होरही है जियां दोस्वों आपनी रायहर हमें कमेंड की दोवारा जरल बताइगा क्या दोसों यह नुदौर आपके जियुन में नई हैं हमें अपना जवाब कमेंड में लिगकर जरूर बताईएगा कि कि आपकी राशीके शात जिसने भी गलत किया है, उसे अब शबक शिखाने का मुखा आ गया है, उसे अब वैल्यू बताने का टाइम आ गया है, अब उसको आपकी एहमियत का पताच चलना चाहिए, आपका दोस्थों अब अच्छा टाइम आ ही गया, ये शाहि समझे, लेकिं दोस्थों सावधान भी हो जाए दोस्वों जो गलती आपने पहले की है जो ठोकरें आपने पहले खाए हैं शिर्प आपको एक बात का ध्यान रखना है कि वही गलती आपको वापाश अपने जोन में नहीं दो रहना जो गलती आपने पहले की है उसे दोबारा शे आप करके अपनी लाइफ में और उनके पीछे वापस लग जाते हैं लोग आपसे दो-चार प्यार बरी मिठी बाते करेंगे आप शे मापी मांगेंगी और आप लोग एक बार फिर उन्हें माप करके उनके पीछे लग जाएंगे तो दोसों एशा अब आपको अपने जुरकाल में बिल्कुल भी नहीं करना है ज्यादोसों अब चली आपको बता देते हैं कि आखिर आपकी फिलिंग, आपकी एमोशन की आपकी भाणों की कदर कब होगी दोसों हम आपको बता दें कि कलियूक के महराज बगवान श्रिंदेव की किर्पादिष्टी अब आपके उपर पढ़ने वाली है जिया दोसों जैसा कि आप जानते हैं कि शन्यदेव अभी वक्रिवस्ता में चल रहे हैं और इस चाल के वज़े शन्यदेव की किरपा दिश्टी आपके उपर पढ़ रही है और दोसों शन्यदेव किशी काभी बुरा होता हुआ नहीं देख शकते न्याय के देवता है और ज अब वक्ता आगया है धावक देना है आपकी जवाब देने का क्योंको अब शुएंग कल्यूक की महराज शन्यदेव आपके शात हैं उन्से आपका हांथ पकड़ लिया है और अब आपकी शारी परिशनियां दूर करेंगे दोस्तों आपको जितने भी दुख्याएं हैं उ प्रवर्तन होना शुरूर हो जाएगा और दोस्तों आने वाले महिनों में जो गरों की चाल में प्रवर्तन हो और आपके लिए बहुत ज़्यदा लाबकारे शमझेगा दोशों अब आपका श्मय जल्द से जल्द बदलने वाला है बस आप अपना कर्म करते रही दोसों आप शुरु को बताना शाल के बाद बड़ा राज्योग बन रहा है जी दोसों आप शुब बता दें कि अब आपकी भक्ति शे कल्योग की महराज शंदे बहद ही प्रेशन हो चुके हैं जिससे आप आपकी एक नई मिशाल शावित होने वाली है आपकी एक नई जिन्दगी शुरू होने वाली है दिन दूगनी रात शोगनी तरकी आप करने वाले हैं जैंदोसों आपको बता दें कि आपने लाइफ में आगे बढ़ते रहे शुनदेप के लिए आप अपने जुनकाल में खाश भक्ति रखते रहे जुनकाल में आपको शिक्षा नोकरी वैपार के चेतर में नई खुशक पाएंगे लेकिन दोसों शमय अब आपका जो बदलेगा इनमें आपको वह गलतिया नहीं करनी है जो आपने पिछले शमय किया है जैंदोसों हम आप शुक बता दें कि आश में आप महत्मुन फिशला शोच समझ कर ही लें जैंदोसों अपने विवेक्षे कारे करने की आप को शकता है कारे चत्र में आपकी किश्मत का पूरा श्योग मिलेगा आपको जो भी मेहनत है उनका पूरा पूरा फल प्राप्त होगा इस दौरान आपकी लोटरी भी लग शकती है श्रमाज में इस दौरान मानशमान बढ़ेगा आपके विवाय के जीवन में खुशी आने वाली है ज्यादों साती श्रंतान के और शी कोई नयाव बाहर मिल सकता है कोई शुवसमचार भी मिल सकता है किश्मत चमंगने के कारण आपकी रुके हुए कारे भियाश में पूरे होने दोसों आयके नए श्रोत अस्थापित होने वाले हैं प्रस्तियां धीरे धीरे बदलने वाली है परत्युगता प्रिक्षा में भी आपको इस दोरान शुफलता प्राप्त हो शकती है और दोसों यह श्में आपको शुन्देप की गिरपा पाने के लिए हर शनिवार को काली त करें शनिवार के दिन बंद्रों को गुड़ और चने खिलाएं एवंग हनुमान चलिशा का भी पाट करें इशे शनी दोशों का जो शामना है मनुष को नहीं करना पड़ता है और हनुमान जिकी गिरपा भी इंशे प्राप्त होती है दोसों आप शुनिवार के दिन शनी मं मंत्र है ओम शन शंचराई नमा दोस्तों इस मंत्र का एक शौट पार जाप करेंगे तो दोस्तों भगवान शुन्देप के गिरपा आपके जुनकाल पर निरंतर पड़ती रहेंगी इस ज़िए दोस्तों आप शिवार बता दें कि मंगलवार और शनिवार की दिन भगवान शुब रहे